हेलो बच्चों, तो हमारे ट्वेल्थ क्लास के बच्चे हमें अपने बोर्ड के प्रैक्टिकल्स की बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हैं और आप लोगों के होप सो प्रैक्टिकल्स बहुत अच्छे जा रहे होंगे। तो बायो के प्रैक्टिकल्स के रिगार्डिंग मैंने सारी वीडियोस बना दी थी, लेकिन जैसा कि मुझे अनुमान था कि डीएनए आइसोलेशन आपके एग्जाम पेपर में नहीं आता है, तो बहुत सारे बच्चों का डिमांड था कि मैम हमारे एग्जाम में आ रहा है डीएनए आइसोलेशन, तो आप डीएनए आइसोलेशन के ऊपर वीडियो बनाओ। तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। और सॉरी मैं थोड़ा सा लेट हो गई, मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब थी, तो उसके लिए मुझे माफ़ कर देना, क्योंकि बहुत दिन से ऐसे बच्चों के मैसेजेस आ रहे हैं कि मैम वीडियो बना दो, तो लेकिन अभी मैं आप लोग के लिए वीडियो बना रही हूँ। तो इसीलिए आप लोगों को क्या करना है, वीडियो को एंड तक देखना है और ये समझना है कि आखिर हम डीएनए आइसोलेट कैसे करते हैं, ठीक है। अब जो जो बच्चे हमारे साथ अवेलेबल हैं वो मेरे को स्माइली भेज दो पहले तो, जो कि हमारा डेली का क्लास का जो है रूल है, क्योंकि हम स्माइलीज के थ्रू पॉजिटिव वाइब्स स्प्रेड करते हैं, है ना मेरे शक्तिमानों। चलो अब हम स्टार्ट करते हैं कि आपको डीएनए आइसोलेट कैसे करना है। देखो तुमने बहुत सारे प्रैक्टिकल्स यूट्यूब पे देखे होंगे और उन सारे प्रैक्टिकल्स में आपको बनाना से और अनियन से, इन सब चीज़ों से आपके जो है डीएनए एक्सट्रैक्ट करना सिखाया होगा। लेकिन आप लोगों को बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होगी, क्योंकि किसी के स्कूल में spinach से कराया गया होगा, किसी के स्कूल में स्ट्रॉबेरी यूज़ की गई होगी, किसी के स्कूल में papaya यूज़ किया गया होगा, किसी के स्कूल में पीस यूज़ किए होंगे, मटर यूज़ किए होंगे। तो इसीलिए मैं सबके लिए यूनिवर्सल ये वीडियो बना रही हूँ, तो सब लोगों को सेम प्रोसीजर फॉलो करना है जो मैं आपको बताने वाली हूँ, ठीक है। शशांक मिश्रा मैम केमिस्ट्री का कब होगा? केमिस्ट्री की शशांक मैं ऑलरेडी पूरी सीरीज बना चुकी हूँ, आप जा करके देख सकते हो, पूरा केमिस्ट्री के प्रैक्टिकल्स मैं कंप्लीट करा चुकी हूँ, ठीक है। अब देखो, अब हम स्टार्ट कर लेते हैं आपके एम के साथ, जो कि है isolate DNA from available plant material such as spinach, green peas, papaya etcetera. तो आपको कोई भी प्लांट बेस्ड मटेरियल वो दे सकते हैं जिससे आपको क्या करना है, डीएनए एक्सट्रैक्ट करना है, ठीक। तो सबसे पहले आपको क्या क्या मटेरियल्स की रिक्वायरमेंट है बच्चों, हम ये देख लेते हैं, ठीक है। हमें जो जो मटेरियल्स की रिक्वायरमेंट है, हमें टेस्ट ट्यूब, बीकर तो ज़रूरी चाहिए, लेकिन यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कुछ अलग है वो ये है। हम बहुत सारे बच्चों ने वो देसी डॉक्टर देखे होंगे जो देसी दवाइयाँ देते हैं, तो वो उसमें दवाई पीस पीस के देते हैं ना, हमारे घर के बाहर भी एक डॉक्टर था। तो ये होता है मोर्टार एंड पेस्टल, ये आपको इसके लिए चाहिए होगा क्योंकि हमें क्या करना है, प्लांट बेस की स्लरी बनानी है, है ना। शशांक केमिस्ट्री में कितने एक्सपेरिमेंट हैं, कितने आपको करने हैं, मैंने ऑलरेडी पूरी वीडियो में डाल दिया है। आप अभी मैं बायो पढ़ा रही हूँ तो वहाँ पे अगर आपको रिगार्डिंग हमारी क्लास कोई इशू है तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। लेकिन अभी मैं केमिस्ट्री बीच में बायो के घुसाऊँ तो वो और बच्चों के लिए भी इंटरप्टिंग होगा, ठीक है।
अब देखो, अब हम बात कर लेते हैं आपको क्या क्या चाहिए जो आपको यूज करना होगा। इसमें केमिकल्स और एंजाइम्स की मैं बात कर लूँ, आपको एंजाइम्स यहाँ पर यूज करने हैं जो कि है सेल्यूलेस, राइबोन्यूक्लियस, लाइपेज और प्रोटीएस। अब बहुत सारे बच्चों को नाम याद नहीं होंगे, तो अब मैं आपको नाम याद कराती हूँ और आपको कुछ चीज़ मैं आपसे पूछती हूँ। देखो, आपकी जो सेल होती है बच्चों, वो किस चीज़ से बनी हुई होती है? सेल के अंदर आपको क्या मिलता है? प्रोटीन, लिपिड्स, हमें सेल वॉल, प्लांट सेल में सेल वॉल होती है, तो हमें सेल वॉल, भाई हमें डीएनए निकालना है। ये हमारी सेल है, इसके अंदर यहाँ पर डीएनए है। अब हमें डीएनए निकालना है तो हमें इसकी पहले तो सेल तोड़नी पड़ेगी, सेल वॉल तोड़नी पड़ेगी, है ना। सेल वॉल जब हम तोड़ेंगे तो उसके लिए हमें क्या चाहिए होगा? सेल्यूलोज से बनी होती है, तो हमें क्या चाहिए? सेल्यूलेस एंजाइम, मतलब वो जो सेल्यूलोज को काट दे। तो हम पहले इसको तोड़ेंगे, उसके बाद हम अंदर जाएंगे तो यहाँ पर प्रोटीन्स प्रोटीन्स होते हैं, पूरे में प्रोटीनिशियस स्ट्रक्चर्स हैं, हर चीज़ प्रोटीन की बनी है, तो हमें प्रोटीन को डिसॉल्व करना है, तो प्रोटीन को काटने के लिए क्या चाहिए? प्रोटीएस एंजाइम चाहिए, है ना। उसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे कुछ आरएनए भी होता है यहाँ पे अंदर, तो आरएनए चाहिए, तो आरएनए को डिसॉल्व करने के लिए क्या चाहिए? राइबोन्यूक्लिएस चाहिए, है ना। आपका आरएनए क्या होता है? राइबोन्यूक्लिक एसिड। तो आरएनए को डिसॉल्व करने के लिए हमें क्या चाहिए? राइबोन्यूक्लिएस चाहिए। जिस भी चीज को हमें डिसॉल्व करना है उसके पीछे एस लगा दो, उसका सिमिलर बन जाएगा। फिर हमें कुछ लिपिड्स भी डिसॉल्व करने होंगे, है ना, तो उसके लिए हमें क्या चाहिए होगा? लाइपेज चाहिए होगा। तो हमें ये सारे एंजाइम्स की रिक्वायरमेंट होती है। देखो, इस वाली वीडियो में ना मैं तुम्हें ये तो बताऊंगी बताऊंगी, साथ में मैं तुम्हें वो भी बताऊंगी कि बहुत सारे स्कूल्स में एंजाइम्स अवेलेबल नहीं होते, तो उनके स्कूल में आपको कैसे परफॉर्म करना है एक्सपेरिमेंट। तो मैं आपको दोनों चीज़ें कवर करके चलूंगी। लेकिन अभी पहले मैं ये बता दूं, जिनके स्कूल्स में एंजाइम्स अवेलेबल होते हैं तो उनके स्कूल में आप, आपको उन बच्चों को किस तरीके से तो उन बच्चों को किस तरीके से अपना एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करना है, ठीक है। देखो, अब हम बात कर लेते हैं आगे। तो इथेनॉल तो आपको देखो सबको ही चाहिए चिल्ड, है ना। अरे क्या हो रहा है ये, देखो बच्चों, चिल्ड इथेनॉल तो आप सभी को चाहिए। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हमारा सबसे पहला स्टेप होगा कि आपको जो भी प्लांट मटेरियल आपके स्कूल में प्रोवाइड कराया जाएगा, वो चाहे कोई भी प्लांट मटेरियल हो, बनाना हो, पीस हो, spinach हो, papaya था, था ना बचपन में वो हो, papaya हो, कोई भी हो, आपको क्या करना है उसको मोटर में डालना है और आपको बहुत अच्छे से स्लरी बना देती है उसको काट करके, ठीक है। अब जैसे बनाना है तो हाफ लेना है, पीस हो तो आप पूरा ले सकते हो, तो उसको पूरे अच्छे से आपको स्लरी बनानी है और स्लरी में थोड़ा सा वाटर मिक्स कर लेना। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि उसको सूखा ही पेस्ट बनाने लगते हैं, तो उसमें थोड़ी दिक्कत होती है, तो उसमें थोड़ा सा आप डिस्टिल्ड वाटर ऐड करके उसकी स्लरी आपको बनानी है, बिल्कुल अच्छे से ऐसे घोट लेना है एकदम साग टाइप्स, ठीक है। कुछ स्कूल्स में ऐसा होता है कि आपको मोटर प्रोवाइड नहीं कराया जाएगा, तो आप लोगों को क्या प्रोवाइड कराया जाता है? आपको प्रोवाइड कराया जाता है एक थिन शीट, मतलब आपकी प्लास्टिक का एक बैग होता है, एक किट होती है जिसमें आपको अंदर प्लांट मटेरियल डालना है और उसका पेस्ट बना लेना है, ठीक है। तो आपको बहुत अच्छे से उसको डिजोल्व, मतलब बिल्कुल उसकी चटनी बना देनी है एक तरीके से, बिल्कुल उसमें एक छोटा सा भी वो नहीं रहना चाहिए, जिसे कहते हो मतलब प्लांट, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि कुछ है इसके अंदर, बिल्कुल उसको बिल्कुल पेस्ट बना देना एकदम, ठीक है, जूस टाइप्स। आवेश दुबे, फिजिक्स भी मैम, फिजिक्स बनाऊंगी, मैंने कहा ना मेरी थोड़ी तबीयत खराब थी, I will try my best कि मैं आप लोग के लिए फिजिक्स के प्रैक्टिकल्स भी बना सकूँ, ठीक है बच्चों। अब देखो, अब क्या है कि यहाँ पे हमने इसकी स्लरी बना ली। स्लरी आप किसी भी प्लांट बेस की बनाओ, यहाँ तक आपके प्लांट बेस डिफरेंट हो सकते हैं, आगे का प्रोसीजर आपका सेम होगा, सबको सेम प्रोसीजर फॉलो करना है। वो ये करना है, पहले तो आपको फिल्टरेट बना लेना है इसका। जब तुमने स्लरी बनाई तो उसके बाद वो थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी, है ना, उसमें वाटर भी होगा, उसमें कुछ गाढ़े गाढ़े मोटे मोटे भी जो है आपके रह जाएंगे, जो आपका मतलब उसमें कंटेंट होगा। लेकिन हमें क्या करना है, हमें बिल्कुल प्लेन कंटेंट चाहिए जिसमें किसी भी तरह का कोई भी मोटा टुकड़ा नहीं हो। तो इसलिए हमें क्या करना है, हमें उसको फिल्टर कर लेना है। जब हम फिल्टर करेंगे तो हमें बिल्कुल प्लेन कंटेंट मिल जाएगा जो कि बिल्कुल फिल्टरेट होगा, ठीक है। जो हमारे पास फिल्ट्रेट आएगा उसमें सबसे पहले हमें क्या ऐड करना है, या एंजाइम वाले बच्चों के लिए जिनके स्कूल्स में एंजाइम अवेलेबल है, सबसे पहले आपको ऐड करना है सेल्यूलेस, ठीक है। सेल्यूलेस डालेंगे, स्टर करेंगे, सेल डिसॉल्व, सेल वॉल को डिसॉल्व करेंगे। सेल वॉल डिसॉल्व कर दिया, उसके बाद हम प्रोटीएज डालेंगे, प्रोटीन को मतलब स्टर करेंगे, प्रोटीएज डालने के बाद प्रोटीन को डिसॉल्व करेंगे, है ना। तो हमें क्या करना है, देखो तुम पढ़ सकते हो, treated with the peptides to protease to hydrolyse the peptide bonds of protein in the plant material, है ना, क्योंकि उसके अंदर हिस्टोन प्रोटीन्स होते हैं जो डीएनए के साथ में इंटरट्विंड होते हैं। डीएनए यहाँ पर होता है, डीएनए के बीच बीच में प्रोटीन्स होते हैं जो कि हिस्टोन प्रोटीन्स होते हैं, है ना, आपने पढ़ा होगा अपनी थ्योरी क्लासेस में। तो उनको डिसॉल्व करने के लिए हम प्रोटीएज डालते हैं ताकि हमें डीएनए मिल सके। उसके बाद हमें आरएनए को डिसॉल्व करना होगा किससे, राइबोन्यूक्लियस से। तो हम राइबोन्यूक्लियस उसमें ऐड करेंगे, उसको स्टर करेंगे, फिर हम लिपिड्स को डिसॉल्व करेंगे यूजिंग लाइपेज, ठीक है। तो हमने चारों काम कर दिए। उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें जो हमारा फिल्टरेट है उसके अंदर चिल्ड इथेनॉल ऐड करनी है। तो add chilled ethanol to enable the precipitation of DNA, क्योंकि डीएनए का जो प्रेसिपिटेशन है, क्यों? क्योंकि डीएनए की कंसंट्रेशन बढ़ जाती है जब आप उसमें इथेनॉल ऐड करते हो। तो हमें क्या करना है, डीएनए की प्रेसिपिटेशन इंक्रीज करनी है, उसके लिए हम इसमें डालेंगे चिल्ड इथेनॉल। आपका जो स्कूल है वो आपके सारे एंजाइम्स और इथेनॉल प्रोवाइड कराएगा आपको, प्लांट बेस भी आपको प्रोवाइड कराएगा, ठीक है।
अब हमारी क्लास में जो जो बच्चे हैं, देखो बच्चों जिन जिनको डीएनए आइसोलेशन में कोई भी इश्यूज आ रहे हैं उन्हीं के लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। और आपके जो भी बायो के बच्चे हैं आप उनको वीडियो शेयर कर सकते हो। साथ में आप वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर देना, क्योंकि बहुत मेहनत से बना रही हूँ मैं तुम लोग के लिए ये वीडियोस। बहुत सारी चीज़ें देख के, बहुत जगह से कंटेंट देखती हूँ कि कहीं कुछ चीज़ ना छूट जाए तुम लोग के एग्जाम में जो आने वाला हो, ठीक है। और साथ में देखो मैं तुम्हें जो ये चीज़ बता रही हूँ ना, ये तुम्हारे वाइवा को भी कवर करेगा कि प्रोटीएस का काम क्या होता है। तो प्रोटीएस का काम क्या होता है, हिस्टोन प्रोटीन को डिसॉल्व करना, जो कि डीएनए के इंटरट्विनिंग के अंदर प्रेजेंट होते हैं, है ना, इंटरट्विंड होते हैं विद इन द डीएनए। तो ये तुम्हारे वाइवा के क्वेश्चंस भी कवर करेंगे विद रीजंस। मैंने तुम्हें चीज़ों को इंक्लूड किया है ताकि तुम अपने एग्जाम पेपर में एक्सपेरिमेंट तो कर लोगे, लेकिन तुम्हें वाइवा के लिए भी तैयार है, को क्वेश्चन तो आपके एक्सपेरिमेंट से ही पूछे जाते हैं। साथ में तुम जो लिखोगे तो तुम्हारी जो चीज़ें हैं बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, तुम्हें पता होना चाहिए कि हाँ हम ये कर रहे हैं तो इस चीज़ का रीज़न ये है, हम क्यों कर रहे हैं ये चीज़, है ना। तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर देना बच्चों। अवेश, उनका प्रैक्टिकल थर्टी को है। ओके, तो all the best for your exam. और मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना सारे बच्चे की किसको वीडियो कैसी लगी और साथ में किसका एग्जाम कब कब है, ठीक है। चलो अब हम काम की बात कर लेते हैं। तो जब आप उसको रखोगे थोड़ी देर तो क्या होगा, उस चिल्ड इथेनॉल डालने के बाद वो प्रेसिपिटेट हो जाएगा, ऐसा कुछ दिखेगा बच्चों, ठीक है। फिर जब ऐसा दिखेगा तो हमें क्या करना है, लास्ट में हमें करनी है स्पूलिंग। स्पूलिंग वर्ड इतना बड़ा सा लगता है कि पता नहीं स्पूलिंग क्या होता है ना, लेकिन कुछ नहीं होता। स्पूलिंग में आपको जस्ट इतना करना है कि आपको देखो ये जो आपको यहाँ पर दिखा रखा है ना, ये इस तरह का एक स्पूल होता है। बहुत सारे स्कूल्स में स्पूल अवेलेबल नहीं होता है, मतलब एक निडल या आप किसी ग्लास रोड का यूज करते हो उसको दिखाने के लिए। स्पूलिंग इज जस्ट कि आप डीएनए को प्रेसिपिटेट से निकाल करके थ्रेड की फॉर्म में, जो भी आपके पास है ग्लास रोड या कि कोई भी रोड है, तो उसके ऊपर आप इसको थ्रेड की फॉर्म में ऐसे फाइबरस फॉर्म में दिखाते हो निकाल करके अपनी टीचर को, उसी को हम स्पूलिंग कहते हैं। तो तुम्हें ये, ये जो ये चीज़ है ना, ये ही हम हमारी स्पूलिंग है। और ये डायग्राम आपको पेपर में बनाना है। डायग्राम मैंने ऐसा वाला इसीलिए यूज़ किया है, ये वाला डायग्राम तुम्हें पेपर में बना करके आना है। जिनको नहीं पता है इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, ठीक है। ये डायग्राम बनाओगे पूरे नंबर आएंगे तुम्हारे, कोई इशू ही नहीं होगा। और ऐसा सा आपका जो है प्लांट बेस के बाद ऐसा दिखेगा, डीएनए निकल के आएगा आपका, वाइट वाइट कलर के थ्रेड्स होंगे और तुम्हें वो थ्रेड्स अपनी ग्लास रोड या आपकी पेन या जिसके पास स्पूल होगा उनको स्पूल के थ्रू निकाल करके ऐसे टीचर को दिखाना है, ठीक है। तो आपका एक्सपेरिमेंट डिपेंड कर सकता है, आप इसको बीकर में भी कर सकते हो अगर आपके पास ज़्यादा प्लांट बेस है, ज़्यादा सामान है, ज़्यादा एंजाइम्स हैं। नहीं तो मैं तो कहूँगी कि आप टेस्ट ट्यूब में करना, अगर विम जेल वाला कर रहे हो तो बीकर में करना, अगर जिन बच्चों के पास एंजाइम्स हैं वो टेस्ट ट्यूब में करना, ठीक है। और एंजाइम्स को भी मैंने इसलिए इंक्लूड किया है क्योंकि बच्चों मेरे स्कूल में एंजाइम्स से प्रिपेयर किया गया था, तो आई वॉज थिंकिंग कि ऐसे बहुत सारे बच्चे होंगे जिनके स्कूल्स में एंजाइम्स अवेलेबल होंगे और वहाँ पर एंजाइम्स के साथ में आपको परफॉर्मेंस देनी होगी, है ना।
ओके चलो अब मैं बात कर लेती हूँ कि बीकर के साथ आपको किस तरीके से परफॉर्म करना है, जब मतलब जिन, जिनके स्कूल्स में विम जेल और डिटर्जेंट का यूज़ करके, क्योंकि एस ये जो विम जेल होता है और जो सॉल्ट होता है इन सब की हेल्प से भी आप डीएनए को एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, क्योंकि इनके अंदर ऑलरेडी ऐसे एंजाइम्स होते हैं जो सेल वॉल को डिजॉल्व कर देते हैं या जो प्रोटीन्स को डिजॉल्व कर देते हैं, प्रोटीन्स को हटा देते हैं, लिपिड्स को हटा देते हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इसमें कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको एक बीकर लेना है। बीकर में आपको 90 एम एल अपना प्लांट बेस लेना है, ठीक है, 90 एम एल प्लांट बेस लेना है और उसमें आपको विम जेल डालना है 10 एम एल, मतलब टोटल आपका 100 एम एल हो जाएगा। 10 एम एल आपको विम जेल डालना है जिसमें आपको 10 एम जी, 10 मिलीग्राम आपको सॉल्ट डालना है एन ए सी एल, ठीक है। और बस आपको इसको स्टर करना है, उसके बाद चिल्ड इथेनॉल डालनी है। चिल्ड इथेनॉल डालने के बाद आपको इसको रख देना है और रखने के बाद आपको ये ऐसा मिल जाएगा। तो सेम चीज़ें जो आपने वहाँ की थी वही आपको यहाँ पर करनी है, लेकिन बस एक चीज़ का ध्यान रखना कि इसको फिल्टर कर लेना चिल्ड इथेनॉल डालने से पहले, ठीक है। मतलब आप जब इसमें 90 एम एल ये डालोगे, प्लांट बेस लोगे, 10 एम एल अपना विम जेल लोगे, 10 ग्राम अपना मिलीग्राम अपना सॉल्ट लोगे, उसके बाद इसको एक बारी अच्छे से स्टर करके फिल्टरेट ज़रूर कर लेना, क्योंकि जब आप चिल्ड इथेनॉल डालते हो तो वो आपको फिल्टरेट में ही डालनी है, वो आपको प्लांट बेस वाले जिसमें मोटा मोटे से कंटेंट हो उसमें नहीं डालनी है, ठीक है। फिर जब आप देखोगे बाद में तो आपको आपका रिजल्ट मिल जाएगा, डीएनए आपका एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। बहुत ही सिंपल प्रैक्टिकल है, जिन बच्चों को आने वाला है वो कर लेना, तैयार कर लेना, and all the best for your exams. और जिस जिस बच्चे का प्रैक्टिकल जैसा भी जाए, अच्छा जाए खराब जाए, मेरे को कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर बताना किसी भी तरह का कोई भी इशू, और साथ में वीडियो कैसी लगी, पूरी सीरीज़ देखने के बाद आपको कैसा लगा, आपको कुछ चीज़ें समझ में आई तो मेरे को अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कर देना बच्चों कमेंट में। लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि मैं आप लोग के लिए और वीडियोज़ बनाऊँ। And thank you so much for watching the video. Bye bye, tata, see you.